हर्याना में चुनावी प्रचार खत्म होने से 24 घंटे पहले कॉंग्रिस को उबारने उतरेंगी सोनिया गांधी यहां आपको बता दी कि हर्याना विदानसवा चुनाव का प्रचार अंजाम तक पहुच रहा है प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी और केंद्री ग्रीमंंत्री अमिशा से लेखर मुख्यमंत्री मनोहलल खटर भार्ती जनता पार्टी के लिए जंप प्रचार कर रहे हैं वहीं कॉंग्रेस के पूरवध्यक्ष राहूल गांधी भी राज में रैली कर चुके हैं अब कॉंग्रेस की अंत्री मध्धेक्ष सोनिया गांधी भी प्रचार करने हरियाना की जनता के बीच जा रही है दिल्चस बात यह है कि शनिवार को चुनाव प्रचार का आखरी दिने और सोनिया गांधी शुक्रवार को रैली करने जा रही है 19 ऑक्टूबर को होने जा रहे माराष्ट और हरियाना विधानसबद चुनाओ के लिए कॉंग्रिस की अंत्रीमा ध्यक्ष सोनिया गांधी की ये पहली रैली होगी सोनिया गांधी हरियाना में एक रैली को संबोधित करेंगी बताने कि ये रैली महेंद्र गड में होगी कॉंग्रिस के पूर्विधायक रावदान सिंग को उतारा गया है उनके सामने बिजेपी के राम बिलाज शर्मा है शर्मा नहीं 2014 के चुनाओ में रावदान सिंग को हराया था हाला कि उसे पहले 2000 से 2009 तक इस विधानसबद सीट पर दान सिंग जीतते आए हैं पहाए है आए हैं पहाए हैं प्राव आ पाल क्यों है क्यों है म מעतिता sono